नमस्ते बच्चों, welcome back to Akshar Mantra. चलिए आज हम सीबीएसई बोर्ड के अकॉर्डिंग क्लास नाइन एंड टेंथ की सब चैप्टर फोर manushyata को देखेंगे। चैप्टर class 10th चैप्टर फोर manushyata, और इसके लेखक हैं मैथिली शरण गुप्त जी। और मैथिली शरण गुप्त का जन्म 1886 को चिरगांव में हुआ और कवि की मृत्यु 1964 को मानी जाती है। इसमें एक बात और कहते बताते चलें कि कवि सुकु मैथिली शरण गुप्त को सुकुमार कवि कहा जाता है क्योंकि ये प्रकृति के बारे में ज़्यादा लिखते थे। प्रकृति के बारे में, फूलों के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में ज़्यादा लिखा है कवि ने, इसलिए इन कवि को सुकुमार कवि भी कहा जाता है मैथिली शरण गुप्त जी को। एनसीईआरटी द्वारा आधारित manushyata पाठ का प्रवेश हम पढ़ते हैं। प्रकृति के अन्य मनुष्यों की तुलना में मनुष्यों को में सोचने की चेतना शक्ति की प्रबलता तो होती ही है, वह अपने ही नहीं औरों के हितों का भी ख्याल रखने में, औरों के सुख दुख का भी ख्याल रखना चाहिए। आपको इनकी एक बार इनकी जानकारी बताता चलूं कि इतनी इनकी पत्नी का और उनकी बेटी का एक किसी बीमारी के कारण मतलब देहांत हो जाता है। तब से इनके जीवन में एक ऐसी निराशा आ गई थी, परंतु ये फिर भी एक आशावादी कवि माने जाते हैं। और इन्होंने मैथिली शरण गुप्त जी ने अपनी बेटी, अपनी पुत्री की याद में इन्होंने इतनी कोमलता की बात कही है कि इसलिए इनको सुकुमार कवि भी कहा जाता है। ये बहुत कोमलता की बात करते हैं, बहुत दर्द वाली बात करते हैं, प्रकृति के बारे में बात करते हैं, manushyata के बारे में बात करते हैं। चलिए, तो कहते हैं मनुष्य ऐसा नहीं है, वह जो कुछ भी कमाता है, जो कुछ भी बनाता है, वह दूसरों के लिए भी करता है और दूसरों की सहायता से भी करता है। प्रस्तुत पाठ का कवि अपने जीने मरने की वालों को मनुष्य तो मानता है, परंतु वह यह मानने को तैयार नहीं है कि उन मनुष्यों में manushyata के पूरे पूरे सभी लक्षण भी होने चाहिए। कोई इंसान इंसान है, पर इंसानियत किसी इंसान के अंदर मानने के लिए कोई भी व्यक्ति तैयार नहीं होगा, क्योंकि जब तक वो दूसरों को, मनुष्यों को महान मानेगा, तब तक वह अपनों और अपनों के हित चिंतन से कहीं पहले दूसरों की चिंता करते रहने चाहिए। वह तो उन मनुष्यों को महान मानेगा जो अपनों को ही अप, अपने सेल्फिंग नेचर से नहीं, दूसरों के लिए तैयार रहते हैं, दूसरों के हेल्पिंग नेचर उनमें मौजूद है। मनुष्यों में ऐसे गुण चाहता है कवि कि मनुष्य इस मृत्यु लोक से चले जाने के बाद भी सदियों तक याद रखे, दूसरों की यादों में रहे, अर्थात वह मृत्यु के बाद भी अमर रहता है। आखिर क्या है वह वे गुण?
manushyata पाठ का सार हम देखते हैं। प्रस्तुत पाठ में कवि manushyata का वास्तविक अर्थ समझाने का प्रयास कर रहा है। पहले पद में कवि कहता है कि हमें मृत्यु से नहीं डरना चाहिए, क्योंकि मृत्यु तो निश्चित है, एक ना एक दिन आनी है, पर हमें ऐसा कुछ करना चाहिए कि लोग हमें मृत्यु के बाद भी याद रखें। बच्चों, हमें अपने जीवन में ऐसे श्रेष्ठ कार्य करने चाहिए। जो व्यक्ति श्रेष्ठ कार्य करता है, असल वास्तव में वही एक सही पुरुष माना जाता है। असली manushyata उसी व्यक्ति के अंदर हम मानते हैं। और ये हम ही नहीं, ये मानवता की भी बात होती है कि वास्तव में manushyata तो वही है जो दूसरों को, दूसरों के दुखों का भी ज्ञान कराए और दूसरों के सुख दुख में हम सम्मिलित हो सके। चलिए, वास्तव में असल में मनुष्य वही है जो दूसरों के लिए जीना व मरना सीख ले। दूसरे पद में कवि कहता है कि हमें उदार बनना चाहिए। उदार मनुष्य के हर जगह गुणगान होता है। वास्तव में मनुष्य वही कहलाता है जो दूसरों की चिंता करे, दूसरों के सुख दुखों का ध्यान रखे। तीसरे पद में कवि भी कहता है कि पुराणों में भी उन लोगों उन लोगों के बहुत बहुत उदाहरण हैं जिन्हें उनके त्याग भाव के कारण आज भी याद किया जाता है। जैसे दानवीर कर्ण, दानवीर राजा शिवी, जिन्होंने अपना पूरा शरीर दान कर दिया था एक पक्षी के लिए, क्योंकि वो पक्षी भूखा था। सच्चा मनुष्य वही है जो पूर्ण त्याग भाव समझ ले। चलिए आगे है, चौथे पद में कवि कहता है कि मनुष्य के मन में दया, करुणा करुणा का भाव होना चाहिए और करुणा के भाव के साथ साथ मनुष्य वही कहलाता है जो दूसरों के लिए मरता और जीता है। पांचवें पद में कवि कहना चाहता है कि यहाँ कोई अनाथ नहीं है, हम सब उसकी एक ईश्वर की संतान हैं, हमें भेदभाव से ऊपर उठकर सोचना चाहिए। छठे पद में कवि कहना चाहता है कि हमें दयालु बनना चाहिए, क्योंकि दयालु और परोपकारी मनुष्यों का देवता भी स्वागत करते हैं। हमें दूसरों का परोपकार व कल्याण करना चाहिए। सातवें पद में कवि कहता है कि मनुष्यों के बाहरी कर्म अलग अलग हों, परंतु हमारे वेद साक्षी हैं कि सभी की आत्मा एक है। हम सब एक ही ईश्वर की संतान हैं। सभी मनुष्य भाई बंधु और मनुष्य वही है जो दुख में दूसरों मनुष्यों के काम आए। अंतिम भाग में कवि कहना चाहता है कि विपत्ति और विघ्न को हटाते हुए मनुष्य को अपने चुने हुए रास्तों पर चलना चाहिए, आपसी समझ को बनाए रखना चाहिए और भेदभाव को नहीं बढ़ाना चाहिए। ऐसी सोच वाला मनुष्य ही अपना और दूसरों का कल्याण और उद्धार कर सकता है। राइट। चलिए, manushyata chapter four full explanation है, पाठ की पूर्ण व्याख्या। विचार लो कि मृत्यु हो, न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो कि याद जो करे सभी। हुई न हो सुमृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मारा नहीं वही की जो जिया ना आपके लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि जो आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात विचार विचार लो, सोचो। कवि प्रस्तुत पंक्तियां कवि पाठ्य पुस्तक हमारी स्पर्श भाग से दो से ली गई हैं। इसके कवि मैथिली शरण गुप्त जी हैं। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि बताना चाहता है कि मनुष्य को किस प्रकार का जीवन जीना चाहिए। कहता है कि विचार लो, हमें यह जान लेना चाहिए कि मृत्यु निश्चित है, मृत्यु से हमें नहीं डरना चाहिए। कवि कहना चाहता है कि हमें ऐसा कुछ करना चाहिए कि लोग हमें मरने के बाद भी याद रखें। जो मनुष्य दूसरों के लिए कुछ भी न कर सके, उनका जीना और मरना दोनों बेकार हैं। मरकर भी वह मनुष्य कभी नहीं मरता जो अपने लिए नहीं दूसरों के लिए जीता है, क्योंकि अपने लिए तो जानवर भी जीते हैं। ठीक है, वह पशु प्रवृत्ति है जो पशु प्रवृत्ति क्या है? पशु प्रवृत्ति वही है जो अपने अपने के लिए करता है, दूसरे के लिए कुछ नहीं करता। नेक्स्ट है, कवि के अनुसार वास्तव में मनुष्य वही है जो दूसरे मनुष्यों के लिए मरे, अर्थात मनुष्य दूसरों की चिंता करे। वास्तव में असली मनुष्य कह, वही कहलाता है। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। ठीक है, अखंड आत्मभाव से जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात कहते हैं कि उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती।
ये जो जिसका एक हृदय होता है कि उसके बारे में सरस्वती तक उसके बारे में वर्णन करे, बखान करे, उसी उदार से जो हमारी धरा यानी पृथ्वी है उसका भाव मानती है, उसी उदार की सजीव कृति कूजती, यानी उस किसी भी व्यक्ति की जो उदार प्रवृत्ति है सदा हमेशा कीर्ति उसकी गूंजती रहती है, उसका बखान होता रहता है, जैसे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का। तथा उसी उदार को श्रम समस्त सृष्टि पूजती और उसी उदार को समस्त सृष्टि पूज, पूजन करती है। अखंड आत्मभाव से असीम विश्व में भरे, जिसका अखंड आत्मभाव है, पूरा असीम पूरा जो विश्व है उसमें उसका वर्णन होता है, जैसे कल्पना चावला, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। असल, असल में मनुष्य तो वही है वास्तव में जो मनुष्य के लिए मानवता रखता है, इंसानियत रखता है, जो दूसरों के हेल्प में हेल्प करता है, दूसरों की सहायता करता है। पाठ्य पुस्तक hindi स्पर्श भाग दो से ली गई है। इसके कवि मैथिली शरण गुप्त जी हैं। निम्नलिखित पंक्तियों में कवि बताना चाहता है कि जो मनुष्य दूसरों के लिए जीते हैं उनका गुणगान युगों युगों तक किया जाता है। व्याख्या, कवि कहता है कि जो मनुष्य अपने पूरे जीवन में दूसरों की चिंता करता है उसी महान व्यक्ति की कथा का गुणगान सरस्वती अर्थात पुस्तकों में भी किया जाता है। हम कल्पना चावला और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में पढ़ते हैं तो, तो सरस्वती यानी पुस्तक ज्ञान, पुस्तकों में ज्ञान भंडार में उनके बारे में लिखा गया है। पूरी धरती उस महान व्यक्ति की आभारी रहती है। उस व्यक्ति की बातचीत हमेशा जीवित व्यक्ति की तरह रह, की जाती है। पूरी सृष्टि उसकी पूजा करती है। कवि कहता है जो व्यक्ति पूरे संसार को अखंड भाव और भाईचारे की भावना में बांधता है और वह व्यक्ति सही मायने में मनुष्य कहलाने योग्य होता है। क्षुधार्त रति देव ने करस्थल थाल भी तथा दधीचि ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उसी नर क्षितिज ने स्वमास दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। क्षुधार्त रति देव ने करस्थल थाल भी तथा दधीचि ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। कह रहे भूखे रति देव ने अपना कर माने हाथों से करस्थ माने अपने शरीर सिर का भी दान कर दिया था। दधीची ने परमार्थ करने के लिए अपनी शरीर की हड्डियों का ढांचा बनाने के लिए वो भी दान कर दिया था। उसी नर क्षितिज ने स्वमास दान भी किया।
शिव, राजा शिवी ने अपना मांस भी दान किया था एक पक्षी को। सहर्ष वीर कर्ण ने अपने, वीर कर्ण ने भी अपने शरीर का जो कवच कुंडल शरीर में लगे हुए थे वो भी दान किया। तो इस जो देह है, ये मिटने वाली जो देह है, इसका अनादि जीव क्या डरे? वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात प्रसंग प्रस्तुत कविता हमारी पाठ्य पुस्तक hindi स्पर्श भाग दो से ली गई है। इसके कवि मैथिली शरण गुप्त जी हैं। निम्नलिखित पंक्तियों में कवि ने महान पुरुषों के उदाहरण भी दिए हैं, जिनकी महानता के कारण उन्हें याद किया जाता है। कवि कहता है कि पौराणिक कथाओं ऐसे व्यक्तियों के उदाहरणों से भरी पड़ी है जिन्होंने अपना पूरा जीवन दूसरों के लिए त्याग दिया, जिस कारण उन्हें आज तक याद किया जाता है। राइट। भूख से परेशान रतिदेव ने अपने हाथ की आखिरी थाली भी दान कर दी थी और महर्षि दधीचि ने तो अपने पूरे शरीर की हड्डियां व्रज बनाने के लिए इंद्र के लिए दान कर दी थी। उसीनर देश के राजा शिवी, जिनके बारे में मैं बात कर रहा हूं, कबूतर की जान बचाने के लिए अपना पूरा मांस दान कर दिया था और वीर कर्ण ने अपनी खुशी से अपने शरीर का कवच भी दान कर दिया था। कवि कहना चाहता है कि ये जो शरीर है हमारा, ये नश्वर शरीर है, इस शरीर को खोने के लिए क्यों डरता है इंसान? एक ना एक दिन तो खोना ही है, क्योंकि मनुष्य वही कहलाता है जो दूसरे के लिए अपने आप को त्याग देता है। सहानुभूति चाहिए महाविभूति है यही, वसीकृता सदैव बनी, सदैव है बनी हुई स्वयं ही। विरुद्ध भाव बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीत लोग वर्ग का क्या न सामने झुका रहा। आहा वही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात प्रसंग प्रस्तुत कविता में हमारी पाठ्यपुस्तक hindi स्पर्श भाग दो से ली गई है। इसके कवि मैथिली शरण गुप्त जी हैं। निम्नलिखित पंक्तियों में कवि ने महात्मा बुद्ध का उदाहरण देते हुए दया, करुणा का सबसे बड़ा धन बताया। कवि कहता है कि मनुष्यों के मन में दया व करुणा का भाव होना चाहिए, यही सबसे बड़ा धन है। स्वयं ईश्वर भी ऐसे लोगों के साथ रहते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण महात्मा बुद्ध हैं, जिनसे लोगों का दुख नहीं देखा गया तो वे लोक कल्याण के लिए दुनिया के नियमों के विरुद्ध चले गए।
इसके लिए क्या पूरा संसार उनके सामने नहीं झुकता? अर्थात उनके दया भाव व परोपकार के कारण आज भी उनको याद किया जाता है, वह उनकी पूजा की जाती है। महान सिर्फ उसको कहना चाहिए जो परोपकार करे, यानी पर माने दूसरे, और उन पर जो उपकार करे उसे तो परोपकार कहते हैं। तो महान भी उसी को कहना चाहिए जो दूसरे पर उपकार करे। वही मनुष्य है जो मनुष्य कहलाता है, मनुष्य के लिए जीता मरता है, मनुष्यों की हेल्प करता है। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ, त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालुद्दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। अतीव भाग्यहीन है, अधीव भाव जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। चलिए इसका भी देख लेते हैं। प्रसंग, प्रस्तुत कविता हमारी पाठ्य पुस्तक hindi स्पर्श भाग दो से ली गई है। इसके कवि मैथिली शरण गुप्त जी हैं। प्रसंग हमें इसी प्रकार से लिखना चाहिए। ये प्रसंग लिखने के तरीका होता है। निम्नलिखित पंक्तियों में कवि कहता है कि संपत्ति यानी धन पर कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। किसी के पास धन कम है, किसी के पास ज्यादा है, किसी को अपने को अनाथ नहीं समझना चाहिए, क्योंकि ईश्वर भगवान सभी के साथ है। कवि ने व्याख्या की है कि भूल कर भी कभी भी संपत्ति या यश पर किसी प्रकार का भी घमंड नहीं करना चाहिए। इस बात पर कभी गर्व नहीं करना चाहिए कि हमारे साथ अपनों का साथ है, क्योंकि कवि कहता है कि यहाँ कौन सा व्यक्ति अनाथ है, उस ईश्वर का साथ सभी के साथ है। वह बहुत दयावान है, उसका हाथ सभी के ऊपर रहता है। कवि कहता है कि वह व्यक्ति भाग्यहीन है जो इस प्रकार का उतावलापन रखता है, क्योंकि मनुष्य वही व्यक्ति कहलाता है जो इन सब चीजों से ऊपर उठ कर के सोचता है। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही स्वबाहु जो बढ़ा रहे बड़े बड़े। परंपरावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमृत्य अंक में अपंग हो चढ़ो सभी। रहो न या कि एक से काम और का सरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, अनंत बहुत सारे देव खड़े हुए हैं। समक्षी स्वभाव से अपने, देखो बच्चे, छोटे छोटे बच्चे हैं, एक दूसरे के कितने प्यार के साथ रह रहे हैं।
ठीक है, तो ये एक मनुष्य साथ में है। कवि कहता है कि कलंक रहित रहने पर दूसरों को सहारा बनने वाले मनुष्यों का देवता भी स्वागत करते हैं। कवि कहता है कि उसे कभी न समाप्त होने वाले आकाश में असंख्य देवता खड़े रहते हैं, जो परोपकारी और दयालु मनुष्यों का सामने से खड़े होकर अपनी भुजाओं को फैलाकर स्वागत करते हैं। इसलिए दूसरों का सहारा बनो और सभी को गोद साथ में लेकर आगे बढ़ो। कवि कहता है कि सभी कलंक रहित होकर देवताओं की गोद में बैठो, अर्थात यदि कोई बुरा काम नहीं करोगे तो देवता तुम्हें अपनी गोद में ले लेंगे। अपने मतलब के लिए नहीं जीना चाहिए, अपना और दूसरों का कल्याण व उद्धार करना चाहिए, क्योंकि इस मरणशील संसार में मनुष्य वही है जो मनुष्यों का कल्याण करे, वह परोपकार करे। ठीक है, मनुष्य मात्रा बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयंभु पिता प्रसिद्ध एक है। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद है, परंतु अंतरेक्य में प्रमाणभूत वेद है। राइट। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। राइट। प्रस्तुत कविता हमारी पाठ्य पुस्तक hindi स्पर्श से भाग दो से ली गई है। इसके कवि मैथिली शरण गुप्त हैं, ये आप हमने सभी ने देख लिया। हम सब एक ईश्वर की ही संतान हैं, हम सब मनुष्य एक दूसरे के भाई बंधु हैं। कवि कहता है कि प्रत्येक मनुष्य एक दूसरे के भाई बंधु हैं। यह सबसे बड़ी समझ है कि पुराणों में जिसे स्वयं उत्पन्न पुरुष माना गया है, ये माना है, माना गया नहीं, माना गया है। परमात्मा या ईश्वर हम सभी का, हम सभी के पिता हैं, अर्थात मनुष्य उसकी एक ईश्वर की संतान है। बाहरी कारणों के फल अनुसार प्रत्येक मनुष्य के कर्म भले ही अलग-अलग हों, परंतु वेद इस बात के साक्षी हैं कि सभी की आत्मा एक है। कवि कहता है कि यदि भाई ही भाई के दुखों व कष्टों का नाश नहीं करेगा तो उसका जीना व्यर्थ है, क्योंकि मनुष्य तो वही कहलाता है जो बुरे समय में दूसरे मनुष्यों के काम आता है। चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो बढ़ पड़े उन्हें ढकेलते हुए। घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी। तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बहुत सुंदर कविता है मैथिली शरण गुप्त द्वारा लिखित। लिखते हैं कि यदि हम खुशी से सारे कष्टों को हटाते हुए भेदभाव रहित रहेंगे, तभी संभव है कि समाज की उन्नति होगी। कवि कहता है कि मनुष्य को अपनी इच्छा से चुने हुए मार्ग को में खुशी खुशी चलना चाहिए। रास्ते में कोई भी संकट या बाधाएं आए तो उन्हें हटाते हुए चलना चाहिए। यह ध्यान रखना चाहिए कि आपसी समझ में रिश्ते न बिगड़ें, भेदभाव न बढ़े। बिना किसी तर्क वितर्क के सभी को एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए। तभी यह संभव है कि मनुष्य दूसरों की उन्नति और कल्याण के साथ अपनी समृद्धि भी कायम करे। कवि ने कैसी मृत्यु को सुमृत्यु कहा है? जो दूसरों के लिए मरे, सीधा सीधा समझे। कवि ने ऐसी मृत्यु को सुमृत्यु कहा है, जो अच्छी मृत्यु, जिसे अपने मनुष्य अपने से पहले दूसरों की चिंता करता है, परोपकार का रास्ता चुनता है, जिसे मरने के बाद भी याद किया जाता है, जैसे कल्पना चावला, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, लाल बहादुर शास्त्री। उदार व्यक्ति की पहचान कैसे हो सकती है? उदार, जो पहले दूसरों की चिंता करता है और लोक कल्याण की भावना रखता है और भावना रख के अपना जीवन त्याग देता है। कवि ने दधीची, कर्ण और आदि महान व्यक्तियों को उदाहरण देकर manushyata को सिद्ध किया है। कवि ने दधीची, कर्ण आदि महान व्यक्तियों के उदाहरण देकर manushyata के लिए यह संदेश दिया कि परोपकार करने वाला ही असली मनुष्य होता है। बच्चों, मानवता की रक्षा के लिए दधीची ने अपने शरीर की सारी अस्थियां दान कर दी थी। कवि ने अपनी जान की परवाह किए बगैर परवाह किए बगैर अपना सब कुछ कवच दे दिया था, जिस कारण उन्हें आज तक याद किया जाता है। कवि इन उदाहरणों के द्वारा यह समझाना चाहता है कि परोपकार ही सच्ची manushyata है। कवि ने निम्नलिखित पंक्तियों में गर्व रहित जीवन व्यतीत करने की बात कही है। रहो न भूल के कभी मगांग तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अर्थात संपत्ति के घमंड में कभी नहीं रहना चाहिए और नहीं इस बात पर गर्व करना चाहिए कि आपके पास आपके अपनों का साथ है, क्योंकि इस दुनिया में कोई भी अनाथ नहीं है, सब उस परमपिता परमेश्वर की संतान है। मनुष्य मात्र बंधु है से आप क्या समझते हैं? मनुष्य मात्र बंधु है, अर्थात हम सब मनुष्य एक ईश्वर की संतान हैं, हम सब भाई बंधु हैं। भाई बंधु होने के नाते हमें भाईचारे के साथ रहना चाहिए, एक दूसरे का बुरे समय में साथ देना चाहिए। कवि ने सबको एक होकर चलने की प्रेरणा क्यों दी? कवि ने सबको एक होकर चलने की प्रेरणा इसलिए दी ताकि आपसी समझ में आपसी समझ न बिगड़े और न भी भेदभाव बढ़े। सब एक साथ होकर चलेंगे तो सारी बाधाएं मिट जाएंगी और सबका कल्याण और समृद्धि होगी। व्यक्ति को किस तरह का जीवन व्यतीत करना चाहिए, कविता के आधार पर पूछा है तो सीधा है परोपकार का जीवन व्यतीत करना चाहिए, क्योंकि जो अपने से पहले दूसरों के बारे में सोचे, जो अपने से पहले दूसरों की चिंता करे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार आता है बच्चों, ध्यान रखना। manushyata कविता के द्वारा कवि क्या संदेश देना चाहता है? manushyata कविता के माध्यम से कवि यह बताना चाहता है कि परोपकार ही सच्ची manushyata है। परोपकार ही एक ऐसा साधन है जिसके माध्यम से हम युगों तक लोगों के दिल में अपनी जगह बना सकते हैं और परोपकार के द्वारा ही समाज का कल्याण व समृद्धि संभव है। हमें परोपकारी बनना चाहिए ताकि हम सही मायने में manushyata मनुष्य कहलाएं। हमें परोपकार करना चाहिए। निम्नलिखित का भाव स्पष्ट कीजिए। सहानुभूति चाहिए महाविभूति है यही, वसीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं मही। विरुद्ध भाव बुद्ध का दया प्रवाह हमें बहा, विनीत लोग वर्ग का क्या ना सामने झुका रहा। कवि इन पंक्तियों में कहना चाहता है कि मनुष्य के मन में दया व करुणा का भाव होना चाहिए, यही सबसे बड़ा धन है। स्वयं ईश्वर भी ऐसे लोगों के साथ रहते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण महात्मा बुद्ध जी हैं, जिनसे लोगों का दुख नहीं देखा गया तो वे लोक कल्याण के लिए दुनिया के नियमों के विरुद्ध चले गए। इसके लिए क्या पूरा संसार उनके सामने नहीं झुकता? अर्थात दया भाव व परोपकार के कारण आज भी उनको याद किया जाता है, इसलिए महात्मा बुद्ध की पूजा की जाती है। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, सनात जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ है, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। कह रहे हैं रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए संपत्ति पर, यश पर, किसी भी प्रकार का कभी भी, क्योंकि हमारे साथ कौन है? अपनों का साथ है। इसलिए कहते हैं भगवान हमारे साथ है, ईश्वर का साथ सबके साथ है। वह बहुत दयावान है, सबका हाथ उसके ऊपर रहता है। चलो अभिष्ट मार्ग में चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो पड़े उन्हें ढकेलते हुए। घटे न हेल मेल हाँ न बढ़े न विभिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी। कवि इन पंक्तियों में कहना चाहता है कि मनुष्य को अपनी इच्छा से चुने हुए मार्ग में खुशी खुशी चलना चाहिए। रास्ते में कोई संकट या बाधाएँ आए तो उन्हें हटाते चले जाना चाहिए। मनुष्य को यह ध्यान रखना चाहिए कि आपसी समझ न बिगड़े और भेदभाव न बढ़े। बिना किसी तर्क वितर्क के सभी को एक साथ लेकर हमें आगे बढ़ना चाहिए। तभी यह संभव है कि मनुष्य की दूसरों की उन्नति और कल्याण के साथ अपनी समृद्धि भी कायम करे, अपने लिए भी जिए पर दूसरों को नुकसान नहीं होना चाहिए। बच्चों, ये अतिरिक्त महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमें इन्हें भी देखना चाहिए। व्यक्ति की मृत्यु कैसी होनी चाहिए? व्यक्ति की मृत्यु ऐसी होनी चाहिए कि उसके जाने के बाद भी उसके कर्मों को याद करें। वीर कर्ण शरीर को अपने शरीर का चर्म क्यों दिया था? सभी जानते हैं कि वीर ब्राह्मण वेशधारी इंद्र के मांगने पर कवच कुंडल मांग कर ले गए थे और कवच कुंडल जन्म से ही उसके शरीर के साथ जुड़े हुए थे। व्यक्ति को किसके मद में अंधा नहीं होना चाहिए? This is a very very important question. बार बार पूछ लिया जाता है पेपर में कि कैसा, किसकी बात हम कर रहे हैं, ठीक है। तो यही क्वेश्चन है वो। व्यक्ति को तुच्छ धन के बारे में, इस संसार में कोई भी अनाथ क्यों नहीं है? क्योंकि ईश्वर सभी के साथ है। संसार में कोई भी अनाथ नहीं है। भाग्यहीन कौन है? जो व्यक्ति धैर्यहीन होता है। भाग्यहीन तो वही है, पेशेंस होना चाहिए। इस इस संसार में अनर्थ क्या है? यदि विश्व में एक मानव दूसरे की मानव की व्यथा को दूर करने का प्रयास ही न करे तो सबसे बड़ा अनर्थ है, क्योंकि दोनों के बीच बंधुत्व का नाता होना चाहिए। दयालु दीन बंधु और अमृत्य अंक में कौन सा अलंकार है? दयालु, दीन, अमृत्य अंक, द द द, अनुप्रास अलंकार, द द वर्ण की बार बार आवृत्ति हुई है। चलिए, manushyata कविता में किस भाषा का प्रयोग किया गया है? संस्कृत निष्ठ है और खड़ी बोली है। त्रिलोकनाथ भगवान ईश्वर, तीनों लोकों के स्वामी अर्थात ईश्वर। मानव में परस्पर बाह्य भेद किसके कारण होते हैं? कर्म फल के अनुसार होते हैं। manushyata कविता के आधार पर किन तीन मानवीय गुणों के बारे में लिखे? This is a very very important question, बार बार पूछा जाता है। manushyata कविता के आधार पर किन्हीं तीन गुणों के बारे में पूछे। प्रथम गुण स्वार्थ नहीं होना चाहिए, स्वार्थी नहीं होना चाहिए, यानी सेल्फिश नेचर। परमार्थ की भावना होनी चाहिए। धर्म, जाति, संप्रदाय के संबंध बंधों से ऊपर उठकर लोगों की हेल्प करनी चाहिए। तीसरा है मनुष्य में सभी लोगों को अपना समझने की भावना होनी चाहिए।
ठीक है, ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट थे, मैंने बता दिया कि तीनों मानवीय गुणों के बारे में पूछा गया है, तो ध्यान रखें। मैथिली शरण गुप्त ने गर्व रहित जीने के क्या तर्क दिए कि कभी भी हमें घमंड नहीं करना चाहिए। लोग धन पे घमंड कर लेते हैं, कुछ अपने चेहरे पे घमंड करते हैं, कुछ सुंदरता पे घमंड करते हैं, कुछ बुद्धि पे घमंड करते हैं, कुछ अपने आप को शिक्षा होने पर घमंड करते हैं। परंतु भगवान सभी के साथ है, हमें सब धैर्यशाली होना चाहिए और दूसरों के काम आना चाहिए। बच्चों, manushyata कविता में कवि ने हमें परोपकार करने के लिए कैसे प्रेरित किया है, कविता के आधार पर बताइए। ऐसा है ये ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार क्वेश्चन इसमें से मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगते हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। manushyata कविता में कवि ने हमें परोपकार करने के लिए प्रेरित करते हुए कहा है कि दूसरों की भलाई के लिए जीता और जो मरे वही अमर हो सकता है। सरस्वती यानी शिक्षा में भी उसका गुणगान किया जाता है। जैसे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में पुस्तकों में पढ़ते हैं, कल्पना चावला के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, उन जन्म देकर धन्य महसूस करती है। देखो फिर से रिपीट हुआ है, उदार व्यक्ति कौन होता है? जिसका हृदय विशाल हो, जो सबके बारे में सोचता है, ऐसा व्यक्ति जो विश्व के प्राणियों को अपना बंधु माने, बंधुत्व कुटुंबकम कहना, अपनत्व का भाव रखता है। अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी। मैथिली शरण ने कहा है कि मानव जाति को प्रेरित करके सभी भुला दें, अलग अलग जाति संप्रदाय, जाति लिंग समुदाय, कोई रोग, कोई गोरा है, कोई काला है, कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई मोटा है, कोई पतला है, कोई किसी जाति का है, कोई किसी जाति का है, कोई किसी संप्रदाय से है, कोई किसी संप्रदाय से, कोई किसी धर्म से, कोई दूसरे धर्म से, सब कुछ भूल के सिर्फ मानवता ऊपर होनी चाहिए। मनुष्य को लोक कल्याणता पर बल देना चाहिए। कभी अमृत अंक में अपंक हो चढ़ो सभी। कह रहे कि एक दूसरे को हमें किसी भी कलंक रहित हो, हो जो होकर के रहते हैं, देवता भी गोद उनकी उनको प्राप्त करते हैं। किसी भी प्रकार का कोई भी कलंक हमारे ऊपर नहीं होना चाहिए। manushyata के संबंध में किसी भी तरह का कलंक अपने ऊपर नहीं लगने देना चाहिए। यह स्थिति जीवन पर्यंत रहनी चाहिए। हमें आदर्श उत्पन्न करना चाहिए। कवि ने किन किन पौराणिक पात्रों को उदाहरण manushyata के कविता में दिया है? कवि ने अपनी कविता में राजा रतिदेव, महर्षि दधीची, उसीनर राजा शिवी तथा वीर कर्ण का उदाहरण दिया है। ये सब ऐसे पौराणिक पात्र हैं जिन्होंने परहित के लिए भोजन, अस्थियों तथा अपने शरीर के मांस तक को दान कर दिया था। मनुष्य समर्थ कब कहा जा सकता है? मनुष्य को समर्थ तब कहा जा सकता है जब वह अपने संसाधनों का प्रयोग दूसरों के दुख दर्द को दूर करने के लिए करे।
जब मानव स्वार्थ से ऊपर उठकर दूसरों का कल्याण करेगा तब भी वह सामर्थ्यवान माना जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट में हमेशा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखता हूं मैं। जीव को अनादि क्यों कहा गया? जीव अनादि क्यों है? क्योंकि प्रत्येक जीव तो नश्वर है, पर अनादि कैसे? अनादि तो वो होता है अगर कोई जीव अच्छा कार्य करता है, त्याग देता है, उसकी जीवात्मा में विलीन हो जाती है, तब वह अनादि हो जाता है। जब समस्त देश, समाज और विश्व के कल्याण के लिए अपना जीवन दान करता है। मनुष्य के लिए अभिष्ट मार्ग कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभिष्ट मार्ग अपने लक्ष्य की सिद्धि का मार्ग को प्राप्त करना। हमेशा प्रत्येक मनुष्य का जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य होता है जिसे पाने के लिए वह निरंतर प्रयत्नशील रहता है, लगा रहता है, लगा रहता है, तभी तो मंजिल मिलती है। ऐसे ही उस लक्ष्य को पाने हेतु जिस मार्ग पर चलता है वह उसका अभिष्ट मार्ग है। आप भगवान राम को, को देखो, जब सुबह को शासन मिलने वाला था उसी समय चौदह साल का वनवास मिला और वो भी खुशी खुशी मिला। पिता ने यहां तक कह दिया था क्या कि आप चाहो मैं अपनी बात से पीछे नहीं हट सकता, आप चाहो तो मुझे बंदी बनाकर मुझे जेल में डाल सकते हो और ये शासन तुम्हारा है, तुम इस शासन पर राज करो। तो बच्चों, इन सभी क्वेश्चंस को अपनी नोटबुक में लिखिए और पेपर में अच्छे मार्क्स लाने की पूरी प्रयास करें। हंड्रेड परसेंट हम तुम्हारे साथ हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you very much.